नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि ओमेडोब कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, ओमेडोब कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और ओमेडोब कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, ओमेडोब एक ब्रैंड नेम है, ओमेडोब कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, Omedo capsule के अंदर salt composition omeprazole 20 mg और domperidone 10 mg होता है Omedo capsule पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है Omedo capsule का उत्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्ती आने पर और उल्ती आने का मन होने पर Omedo capsule का उत्योग किया जाता है जैसे दर्ध को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट दर्ध या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. Omedo Capsule को दर्ध की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये साइड इफेक्स ना हो इसलिए आपका डॉक्तर ओमेडोग कैपसूल को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा ओमेडोग कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी ओमेडोग कैपसूल का उपयोग किया जाता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ओमेडोब कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में ओमेडोब कैपसूल की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे पेट दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्त होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा, ओमेडोग कैपसूल की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक ओमेडोग कैपसूल का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक ओमेडोग कैपसूल को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैल्शियम, आइरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना ओमेडोग कैपसूल को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार ओमेडोग कैपसूल को लेने से ओस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से ओमेडोग कैपसूल को ले रहे हैं, तो आपको कैल्शियम और विटामिन दी के सप्लिमिन्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए. ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए. और विटामिन दी के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि ओमेडोग कैपसूल को कै वैसे लेना रिक्मेंडेड होता है. आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर ओमेडोग कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं. ओमेडोग कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए. ओमेडोग कैपसूल की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ओमेडोग कैपसूल का सेवन करना उम्र, उमेडोग कैपसूल को लेने की सलाद दे सकता है. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को उमेडोग कैपसूल को लेने से पहले डौक्तर से परामर्श लेना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीड अंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं